टीपी लिंक MR100 करते हैं इसके अन्बोक्सिंग और रिव्यू कैसी इसकी प्रफोर्मेंस है, क्या इसके अंदर हमें फंक्शन देखने को मिलते हैं, स्पीड कितनी है, प्राइज कितना है, बिल्ड क्वालिटी कैसी है, सब कुछ इस वीडियो के दर हम डिसकस करेंगे अन्बोक्सिंग करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपके एरिया के अंदर वाइफाइ फाइबर कनेक्शन जो है उपलब्द नहीं है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं, या पर आपको सिम कार्ड का ओप्शन मिल जाता है, इसके मज़े से यूज कीजिए, आपको डेफिनेटली काफी अच्छी जो है आपर स्पीड देखने में मिलती है, अब फड़ा फड़ इसके अन्बोक्सिंग करते हैं, और इसको टेस्ट करते हैं, कि इसकी स्पीड कितनी है, इसकी बिल्ड क्या है, इसकी साथ हमें क्या गया जो ह आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी, तो चलिए फ्रेंड, आज का वीडियो सुरू करते हैं, टीपि लिंक MR100, तो देख रहे हैं वह बोक्स कुछ इस्तरी के का है, सामने एक तरफ टीपि लिंक की ब्रांडिंग दिए है, 4G LED राउटरियां पर लिखा हुई क्योंकि आप इ साथ में आप देख रहे हैं, सोफ़वेर फंक्षन यापर लेखा हुए है, जितना भी आपको इसे कंट्रोल करना है, इसके पासरी और गएरा चेंज करना है, कोई भी सेटिंग चेंज करने हैं, तो आप इसके सोफ़ट्वेर के अंदर जाके इसको चेंज कर सकते हैं, तो अब इसके हमँआं अन्बॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसके अंदर हम क्या-क्या एससौरी जिस्मिल्येका, इसकी बिल्ड क्वाल्टि कैसे है और इसकी सब्सक्राइब का अबहुत है यह और उपर की तरफ हमें यहां पर कुछ document मिल जाते हैं जैसे कि इसके installation के लिए यहां पर हमें guide कर रहा है कैसे इसको install करना और कैसे इसको use करना सब कुछ यहां पर लिखा हुए तो आप इनको पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं otherwise इसकी कोई जरूरत नहीं पढ़ेगी यह यहां पर आपको एक LAN cable मिल जाती है इसको आप use कर सकते हैं डारेक्ट अपने computer laptop से जोड के आप इसको use कर सकते हैं इससे performance में काफी और जादा फरक पड़ता है उसके बाद आपको यहां पर एक adapter मिल जाता है 9V का adapter इसको power देने के लिए 9V का टिपिलिंग का original adapter यहां पर definitely काफी ज़्यादा अच्छा लगा इनकी build quality वाकिय में काफी ज़्यादा जो है अच्छी है अगर हमें इनके antenna के अंदर की बात करें तो यहां पर जो है board antenna है आपको अगर वीडियो में आप देख पा रहे हैं मैं आपको कोशिस करता हूं दिखाने की तो अंदर की तरफ जो यहां पर side में रख देता हूं अभी हम अपने router को open करते हैं तो guys यह है TP-Link MR100 Wi-Fi router आप देख रहे हैं उपर TP-Link की branding दिए है निचे कुछ indicator दिए हुए जैसे की power data on Wi-Fi internet और यहां पर signal strength के भी यहां पर indicator दिए हुए यह काफी अच्छी लगी मुझे उसके वाद पीछे की त attach करने का उसके बाद दो यहां पर land cable का और यहां पर reset का button यहां पर दिया हुए है उसके बाद यहां पर SIM card slot मिलता है आप अपना SIM card यहां पर डाल सकते हैं निची की तरफ कुछ यहां पर इसकी password वगेरा और number वगेरा यहां पर डाले हुए हैं और इसकी designing वगेरा आप करता हूं यह देख रहे हैं आप यह थोड़ा curve है curve type में इस तरीके से जो की काफी ज़्यादा अच्छा लग रहे हैं अभी जो यह accessories को connect करते हैं और इसके अंदर हम अपना SIM card डालते हैं फिर इसको जो चला कर देखते हैं कि इसके performance कैसी होने वाली है तो अभी friend आपको करना कि दो एंटिन आपको मिलते हैं सबसे पहले तो इनको लगा देना मैं आपर इनको लगा देता हूं इस तरीके से आपको इनको लगा देना और अच्छे से tight कर देने अभी हम इसको ऐसे गुमा कर इसको इस तरीके से उपर करेंगे और दूसरा भी यहां पर हम एंटिना लग अंटेना लगाने के बाद अभी हमें पावर अडेक्टर लेना है और इसकी जो पिन है इसको यहां पर लगा देना है को कर सकते हैं मैं आपर आइड़ा का SIM कार्ड यूज़ कर रहा हूँ और इसको यहां पर लगा देता हूं, जैसा आपको यहां पर दिखाए दे रहे हैं, उसी तरीके से आपको जो यह SIM card इसके अंदर लगाना है, और जो यह नीचे जो gold type का जो होता है SIM के अंदर, इसको नीचे की तरफ रखना है, इस तरीके से आपको इसके अंदर SIM card लगा देन तो अभी मैं आपर जो है power on कर रहा हूं यहापर power आ चुका है आप देख रहे हैं तो सबसे पहले यहापर जो आप देख रहे हैं यह blink करेगा यह power का option है उसके बाद Wi-Fi का on हो गया है अभी Wi-Fi on हो चुका है यह data connection है जब data यह सकंदर access हो जाएगा तो यह वाली भी जो है on हो जाएगी तो थोड़ा wait करना होगा यहाँ पर एक से दो मिनिट का तो यह जो है on हो जाएगी तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो हमारा data है वो यहाँ पर access हो चुका है अभी इसको हम एक side में जो ही आपर रख देता हूँ में एक बार इसको तो यहाँ पर हमने इसको रख दिया है और आप देख रहे हैं यहाँ पर signal भी आ चुका है और अभी हम इसको speed test करते हैं फ्रेंड अगर इसके speed test की बात करें तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो यह 100 mbps को जो है touch कर गया है तो overall अगर हम speed की बात करें तो इस TP-Link MR100 में हमे speed काफी जो है अच्छी देखने को मिल रही है और इसके price की बात करें तो अगर आप इसे online buy करते हैं तो I think आपको 4000 के आसपास जो है पढ़ जाएगा थोड़ा बहुत उपर नीचे भी हो सकता हैं अगर आप इसे offline किसी market shop से अग connection जो है उपलब्द नहीं है तो आप इसको use कर सकते हैं definitely आपको काफी अच्छी speed यहां पर देखने को मिलेगी आप वही SIM card इसके अंदर insert करना जिसके अंदर आपके area में थोड़ा अच्छा network रहता है तो आपको अच्छी speed देखने को मिलेगी तो guys आज की इस video के अंदर बस